उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री जी के द्वारा जिस प्रकार से रैलियों में शिक्षक भर्ती और शिक्षा विभाग से जुड़े विभिन्न मुद्दों को लगातार उठाया जा रहा है, इससे एक बात तो तय है कि अगर उनकी सरकार सत्ता में आती है तो शिक्षा विभाग में शिक्षक भर्ती पर कार्य हो सकता है और एक बड़ी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हो सकता है। इन सब के बाद से अभ्यर्थियों के मन में एक प्रश्न उठना लाजमी है कि अगर सत्ता परिवर्तन होता है तो क्या प्राइमरी टीचर के जो सिलेक्शन का प्रोसेस है अभी वर्तमान में, वो सिलेक्शन बदल करके मेरिट आधार पर हो जाएगा। ये इस वजह से भी प्रश्न उठना लाजमी है क्योंकि जब जब सत्ता में परिवर्तन हुआ है उत्तर प्रदेश में, बेसिक शिक्षा विभाग में सिलेक्शन का प्रोसेस प्रत्येक बार सरकारें बदल दी हैं। तो इस बार भी क्या बदलाव होगा? क्या मेरिट के आधार पर शिक्षक भर्ती 2022 में जारी होगी या फिर अभी जिस प्रकार से सुपर टेट होता है उसी के आधार पर भर्तियाँ कराई जाएँगी? इसके रिगार्डिंग डिटेल में बात करेंगे, अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सत्ता में आने के बाद से सरकार का रुख किस तरफ होगा ये अभी से कह पाना स्वयं उस पार्टी के लिए भी मुमकिन नहीं है और किसी व्यक्ति विशेष के लिए इतना आसान नहीं होगा चीज़ों को कंफर्म कर पाना। लेकिन अभी हाल फिलहाल में उनके द्वारा जो न्यूज़ चैनल को इंटरव्यू दिया गया उससे कुछ बातें निकल करके आ रही हैं जिससे आपको थोड़ा हिंट मिल सकता है कि आखिर सत्ता में आने के बाद से सरकार करेगी क्या। आप लोगों ने देखा होगा कि लगभग एक से डेढ़ महीने पहले लल्लन टॉप के एक एंकर हैं श्री सौरभ द्विवेदी जी, उनको दिए गए इंटरव्यू में पूर्व मुख्यमंत्री जी ने इस मुद्दे को हाईलाइट किया था। एंकर ने ये प्रश्न पूछा कि आपकी लगातार आलोचना होती है मेरिट आधारित भर्तियों को लेकर के, इस पर क्या कहना है? तो पूर्व मुख्यमंत्री जी ने कहा कि वो उस समय की जो भर्तियां हुई थी पुलिस विभाग में वो मेरिट के आधार पर हुई थी। उसकी ओर इंगित करते हुए उन्होंने कहा कि वो भर्तियों को जल्दी करना चाहते थे, इस वजह से मेरिट आधारित भर्तियां की गई। और साथ ही साथ एक लाइन उन्होंने ये भी जोड़ा कि जब बेसिक शिक्षा विभाग में प्राथमिक स्तर के शिक्षकों की भर्ती मेरिट आधार पर हो सकती है तो फिर पुलिस में क्यों नहीं हो सकती। उनके कहने का मतलब कि मेरिट के आधार पर जो भर्तियां शिक्षा विभाग में हुई थी वो उसको तर्कसंगत बता रहे थे। तो कहीं ना कहीं एक तरीके से झुकाव उनका तो जरूर है मेरिट आधारित भर्तियों को लेकर के। और साथ ही साथ इनके सरकार में कई मंत्रियों जी के द्वारा ट्वीट किया गया जब 2019 में सुपर टेट की परीक्षा का आयोजन किया गया था और उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती का मामला माननीय कोर्ट में गया था, माननीय सुप्रीम कोर्ट तक ये मामला गया था। उसके बाद से इनके मंत्रियों के द्वारा कई बार ट्वीट किए गए कि सरकार अगर चाहे तो इन कोर्ट कचहरी के चक्कर को छोड़ करके सीधे मेरिट के आधार पर भर्तियां कंडक्ट करा सकती हैं और इस प्रकार का कोई भी मामला कोर्ट नहीं जाएगा। इसके अलावा जब यूपी ट्रिपल सी आयोग के द्वारा पीईटी की परीक्षा का इंट्रोड्यूस किया गया था तब भी पूर्व मुख्यमंत्री जी के द्वारा इसका विरोध किया गया और उन्होंने मीडिया में स्पष्ट शब्दों में कहा था कि अगर इनकी सरकार सत्ता में आती है तो पहली कैबिनेट मीटिंग में वह इस पीईटी की परीक्षा को रद्द कर देंगे। कहने का मतलब कि लगातार जो प्रोसेस बढ़ाए गए हैं उनका पूर्व मुख्यमंत्री जी के द्वारा लगातार विरोध किया जाता रहा है, चाहे वो सुपर टेट की परीक्षा हो चाहे पीईटी की परीक्षा हो।
और उनके मंत्रियों जी के द्वारा भी इसका लगातार प्रत्यक्ष प्रमाण दिया गया है कि वह इन सभी परीक्षाओं के सख्त खिलाफ हैं। अब सत्ता में आने के बाद से वो किस दिशा में आगे बढ़ेंगे, ये सोचने वाली बात होगी, क्योंकि कुछ एक आध महीने पहले की बात है, अभ्यर्थियों ने उनको एक ज्ञापन भी दिया था समाजवादी पार्टी कार्यालय में जाकर के कि अगर इनकी सरकार सत्ता में आती है तो पहले जो इनकी पार्टी के द्वारा शिक्षक भर्ती कंडक्ट कराई गई थी MERIT आधारित, उस प्रकार से ना करा करके जो अभी वर्तमान में स्थिति है 40% एकेडमिक का और 60% सुपर टेट को जोड़ करके फाइनल MERIT बनाई जाती है, इसी के आधार पर शिक्षक भर्ती वर्ष 2022 में जारी किया जाए। तो ये बात तो फिक्स है कि अगर सत्ता में परिवर्तन होता है तो बेसिक शिक्षा विभाग का ये इतिहास रहा है कि जब जब सत्ता में परिवर्तन हुआ है, बेसिक शिक्षा के भर्तियों में, प्रक्रियाओं में कुछ ना कुछ सरकारें बदलाव जरूर करती हैं, लेकिन इस बात की 100% गारंटी भी नहीं है कि सुपर टेट की परीक्षा को हटा ही दिया जाएगा। अब बहुत से अभ्यर्थी ये भी प्रश्न पूछते हैं कि अगर सुपर टेट की परीक्षा उस समय की सरकार अगर हटा देती है और MERIT बेस पर भर्तियां कराने लगती है तो क्या इस मामले को कोर्ट ले जा जा सकता है? देखिए, कोर्ट कचहरी में इस प्रकार के मामलों की सुनवाई नहीं होती है। क्यों? क्योंकि राज्य सरकार के पास पूरा अधिकार होता है कि वह अपने राज्य में किसी भर्ती को लेकर के क्या नियम बना रहे हैं और किस नियम के अंतर्गत वो भर्तियां करना चाह रहे हैं। वर्ष 2018 में जब 27 मई 2018 को सुपर टेट की परीक्षा अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए आयोजित कराया गया था, उससे पहले ये मामला कोर्ट में गया था। अभ्यर्थियों ने ये दावा किया कि जब एक पात्रता परीक्षा, जिसे यूपी टेट के नाम से जानते हैं, जब हो ही रही है शिक्षक पात्रता परीक्षा, तो फिर दूसरी परीक्षा सुपर टेट परीक्षा इंट्रोड्यूस करने की क्या आवश्यकता है, जिसमें प्रदेश की उस समय की सरकार ने, यानी कि वर्तमान सरकार ने कोर्ट में हलफनामा दिया कि वह योग्य शिक्षकों की भर्ती करना चाहते हैं, इस वजह से एक और परीक्षा को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। और माननीय कोर्ट ने भी सरकार के फेवर में फैसला दिया कि सरकार के अधिकार क्षेत्र में है कि वह प्रक्रिया क्या बनाना चाहते हैं, तो इस वजह से सुपर टेट की परीक्षा को इंट्रोड्यूस किया गया, यानी कि कोर्ट ने उस मामले में कोई भी हस्तक्षेप नहीं किया। अब अगर कोई प्रदेश सरकार आती है जो सुपर टेट की परीक्षा हटाना चाहती है तो बस एक कैबिनेट मीटिंग करना होगा और कैबिनेट से अगर वो प्रस्ताव पास हो जाता है तो अध्यापक सेवा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी में संशोधन करते हुए सुपर टेट की परीक्षा को हटाया जा सकता है बिल्कुल आसान तरीके से। जिस प्रकार से जोड़ा गया था उसी प्रकार से हट भी जाएगा। और अगर हटाने के बाद से अभ्यर्थी इसको लगाना चाहते हैं तो फिर कोर्ट कचहरी भी उनके आ, मामले में या फिर उनके पक्ष में कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकती। जिस प्रकार से परीक्षा को इंट्रोड्यूस किया गया उसी प्रकार से परीक्षा को हटा भी दिया जाएगा और कोर्ट भी इस मामले में प्रदेश सरकार के ही फेवर में रहेगी। प्रदेश सरकार जो नियम लागू करना चाहती है वो लागू कर सकती है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो पूर्व मुख्यमंत्री और उनके पार्टी का जो पूरा नज़रिया रहा है वो MERIT आधारित भर्तियों पर ज़्यादा रहा है। अब भविष्य में जब इनकी सरकार बनती है तो अभ्यर्थी उसका किस प्रकार से विरोध करते हैं या फिर ज्ञापन देते हैं या फिर किस प्रकार से चीज़ें इंप्लीमेंट होती हैं, वो उस समय की तत्कालीन स्थिति रहेगी। लेकिन ये बात तो तय है कि उनका नज़रिया ज़्यादा जल्दी प्रक्रियाओं को समाप्त करने और जल्दी भर्तियां करने और MERIT आधारित भर्तियों पर ज़्यादा फोकस रहा है। इस वजह से कुछ ना कुछ परिवर्तन होगा, ये तय है, लेकिन 100% supertet को हटा ही दिया जाएगा ये गारंटी नहीं है। उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें स्पष्ट हुई होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।